Students, this is the video number 7 of current electricity. बेटा वीडियो नंबर 6 में हमने सर्किट थियरी पर कुछ प्रॉब्लम्स आपको डिस्कस किए थे, उसी प्रॉब्लम को हम कंटिन्यू करेंगे। ठीक है बेटा जी, वहीं से हम आगे बढ़ रहे हैं। तो यहाँ पर आपको एक सर्किट दी गई है, आप ये देख रहे हो, यहाँ पर बैटरी 4 वोल्ट की रेजिस्टेंस और, अ, बैटरी लगी हुई है। और ये क्वेश्चन कह रहा है कि find the current in all branches. जितने भी ब्रांचेज यहाँ पर हैं सब में करंट आप फाइंड आउट करो। ये क्वेश्चन आपका कंपेडियम का है, इसको पॉइंट आउट कर लेना बेटा जी, है ना। फिर मैं आगे आपको एक्सप्लेन करूंगा। अब कैसे करेंगे, जो तरीका मैंने आपको बताया है कि हम देखते हैं कि भाई कौन सी ब्रांच ऐसी है जिसमें सिर्फ बैटरी लगी हुई है, उसी ब्रांच पर हम लोग फोकस कर लेते हैं और जीरो मान के हम स्टार्ट हो जाते हैं। तो आपने कहा कि हाँ हमारे पास 10 वोल्ट की बैटरी है, ठीक है ना। तो हमने क्या किया, सबसे पहले जितनी भी बैटरीज इसमें लगी हुई हैं सारी बैटरीज के across potential, terminal potential define कर लेंगे। पोटेंशियल डिफरेंस तो पता है, बट टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस तो कुछ भी हो सकता है, है ना, उसको डिफाइन कर लेंगे। तो आप देखोगे कि जितनी भी रेजिस्टेंसेस हैं उसके अक्रॉस आपको करंट मिल जाएगी। ठीक है बेटा जी, तो चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं। लेट्स, तो सबसे पहले क्या है, यहाँ पर आपने क्या, क्या कहा कि आपने कहा सर हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसको हम जीरो मान लेंगे। यहाँ पर आपने जीरो मान लिया, तो यहाँ पर इस पॉइंट पे क्या होगा, इस पॉइंट पर प्लस टेन होगा। ये तो क्लियर, क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस क्या है, 10 वोल्ट का होना चाहिए। तो अगर यहाँ पर जीरो है तो ये बैटरी यहाँ कनेक्टेड है, जीरो है तो 2 वोल्ट की बैटरी है, तो इस पॉइंट का पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, प्लस टू वोल्ट होगा। क्लियर, ओके। अच्छा ये देखो जीरो है, ये भी आपका जीरो होगा, ये भी आपका जीरो होगा बेटा जी, नो प्रॉब्लम, ठीक है ना, सब जीरो है, ये भी जीरो होगा आपका, ये भी जीरो होगा आपका, ठीक है ना, सब कनेक्टेड आपस में है। अब देखो ये 2 वोल्ट की बैटरी के पास आए हम, ऊपर का जो टर्मिनल पोटेंशियल, अ, पोटेंशियल है वो कितना है, 10 वोल्ट है, ये आपका 2 है। यहाँ पर इस पॉइंट पर बैटरी का जो नेगेटिव टर्मिनल होगा उस पर कितना वोल्टेज होगा, क्योंकि दोनों का वोल्टेज डिफरेंस क्या आना चाहिए, 2 वोल्ट के बराबर आना चाहिए। तो आपने कहा सर यहाँ पर होगा 8 वोल्ट होगा, क्योंकि 10 माइनस एट आपका 2 वोल्ट आना चाहिए, ठीक है बेटा। तो यहाँ भी बैटरी के टर्मिनल पोटेंशियल को आपने डिफाइन कर लिया। अब एक बैटरी आपकी यहाँ बच गई, इसका कितना है, देखो ये प्लस टेन है, ये प्लस टेन है, ये 4 वोल्ट है। तो बेटा यहाँ कितना होगा, पॉजिटिव वाले पे कितना होगा, आप पॉजिटिव वाले पे कितना होगा कि भाई, क्योंकि ये हायर पोटेंशियल, ये लोअर पोटेंशियल, लोअर किससे कनेक्टेड है, 10 से, तो हायर किससे कनेक्टेड होगा बेटा जी, क्योंकि 4 वोल्ट आना चाहिए। तो यहाँ कहोगे सर प्लस 14 वोल्ट होगा, क्योंकि 14 माइनस टेन इक्वल टू 4 आएगा। तो I think देखो जितने भी बैटरीज यहाँ पर लगी हैं सारी बैटरीज के अक्रॉस आपने टर्मिनल पोटेंशियल डिफाइन कर लिया।
ठीक है बेटा जी, अब फटाफट आप लोग क्या है करंट निकाल सकते हो। जैसे कि बताइए रेजिस्टेंस कहाँ कहाँ है उसको आप समझ लीजिए। एक रेजिस्टेंस यहाँ पर है, इसमें कितनी करंट फ्लो कर रही है, ten minus two upon two, potential difference upon resistance आपको करंट मिल जाएगी। तो टेन माइनस टू कितना होगा, फाइव होगा। Ten minus two, sorry ten minus two आपका एट होगा, एट अपॉन टू कितना होगा, फोर होगा। इस, इस ब्रांच में जो करंट फ्लो करेगी वो करंट फ्लो करेगी फोर एम्पियर। सिंपल सा कॉन्सेप्ट। ठीक है बेटा जी, I think मेरी बात आप समझ गए। अब आते हैं आ, कौन सा रेजिस्टेंस पकड़ते हैं बेटा जी, एक हो गया। अब इसमें आते हैं, इस वाले में आते हैं। और current flow from higher potential to lower potential तो हमने दिखा दिया यहाँ पर। अब ये एट वोल्ट है और ये आपका जीरो है। इस रेजिस्टेंस के across eight volt, eight minus zero upon two आ जाएगा फोर। फोर एम्पियर करंट कहाँ फ्लो करेगी, हायर से लोअर की तरफ फ्लो करेगी, तो ए डायरेक्शन आपकी आएगी ऐसी। इसमें कितना करंट आ गया आपका, फोर एम्पियर आ गया। Eight minus zero upon two, four ampere आ गया। तो करंट कितना आ रही है नीचे की तरफ, क्योंकि एक ब्रांच में एक ही करंट होती है, तो कितना है, फोर एम्पियर है। I think मेरी बात आप समझ पाए। अब आते हैं, ये आए एक रेजिस्टेंस आपका यहाँ पर है, ये कितना है बेटा, टेन वोल्ट है, ये कितना है आपका, जीरो वोल्ट है। तो ten minus zero, ten potential difference ten हो गया, रेजिस्टेंस आपका टू है, तो फाइव एम्पियर की करंट फ्लो करेगी हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की तरफ। ये यहाँ पर फाइव एम्पियर की करंट आपकी फ्लो कर गई। I think मेरी बात आप समझ पा रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ। ठीक है बेटा जी, अब आते हैं ये जो रेजिस्टेंस इसके क्रॉस आते हैं, देखो ये 14 वोल्ट है, ये जीरो वोल्ट है, 14 माइनस जीरो अपॉन टू सेवन, तो इस रेजिस्टेंस में जो करंट फ्लो करेगी वो सेवन एम्पियर की करंट फ्लो करेगी। ठीक है बेटा जी, यानी कहने का मतलब ये हुआ, अगर हम तो अब बैटरी वाली ब्रांच आपकी बच गई है ना, तो आप देखो बेटा जी, आप बताइए कि इधर करंट कितनी फ्लो कर रही है, इधर इस साइड में ये आपका फोर एम्पियर है, इधर कितनी है फाइव एम्पियर है, और इस साइड कितनी है करंट सेवन एम्पियर है। ठीक है ना, ये फोर है, ये फाइव है और सेवन है। ठीक है ना बेटा जी, तो आ, कितना हो जाएगा five four nine nine seven sixteen. Okay, तो यहाँ से जो है एक करंट इधर निकली, एक करंट इधर निकली, एक करंट, इसकी वैल्यू सिक्सटीन है, और इस ब्रांच में जाने वाली करंट क्या है, फोर है। तो अब तो इधर से आ कितनी रहेगी, जो इधर से आ कितनी रही होगी, क्योंकि इधर फोर, फोर निकल गई और इस ब्रांच में निकल गई सेवन फाइव और फोर, तो आपने कहा कि four five four five nine हो गया, नाइन सेवन सिक्सटीन हो गया बेटा जी, है ना, और सिक्सटीन और फोर ट्वेंटी हो गया। तो इसमें से ट्वेंटी एम्पियर करंट यहाँ से फ्लो करेगी, तभी तो ये करंट यहाँ जाएगी जंक्शन से इस पार्ट में, इस पार्ट में, इस पार्ट में डिवाइड होगी, ट्वेंटी ही डिवाइड होगी, तीनों का सम ही तो आएगा ना, इधर इधर से आएगा। I think मेरी बात आप समझ गए। तो इस बैटरी वाली ब्रांच में ट्वेंटी एम्पियर करंट फ्लो कर गई, राइट साइड में फोर एम्पियर करंट फ्लो कर गई, इस वाली ब्रांच में डाउनवर्ड डायरेक्शन में फोर एम्पियर करंट फ्लो कर गई, इसमें फाइव एम्पियर, इसमें सेवन एम्पियर, सारे करंट, सारे ब्रांचेज में आप करंट को आपने डिफाइन कर दिया। अगर किसी बच्चे को कोई डाउट होगा तो प्लीज़ हमसे डिस्कस करना बेटा जी। ये बहुत ही सिंपल तरीका था। बैटरी देखो, जीरो लो की जीरो मानो, आगे निकल चलो, ठीक है ना। अब आगे चलेंगे, सर्किट अगर और कॉम्प्लिकेटेड होगी तो उसको और भी सिंप्लीफाई करेंगे हम। शायद ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हुआ होगा। ओके बेटा, तो हमने इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया। अब हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, देखते हैं सर्किट कैसे टूटेगी। चलिए, आपने कहा कि मान लो ये टेन वोल्ट की बैटरी हमने यहाँ जीरो मान लिया इसको, अगर यहाँ आपने जीरो मान लिया तो यहाँ कितना होगा, बैटरी का टर्मिनल पोटेंशियल आपका प्लस टेन होगा। कोई बात नहीं, बैटरी के टर्मिनल पोटेंशियल को डिफाइन कर लिया आपने। यहाँ क्या माना आपने, यहाँ भी आपका जीरो है, तो यहाँ आपने क्या कहा, ये आपका प्लस फोर होगा, ठीक है ना। अब बैटरी ये वाली बच गई, ये वाला जीरो है। अब क्या करना है, देखो बीच में आ गया रेजिस्टेंस आ गया, यहाँ भी रेजिस्टेंस आ गया। अब इसके टर्मिनल पोटेंशियल को आप लिख नहीं पाओगे कि यहाँ का पोटेंशियल कितना है, यहाँ का पोटेंशियल कितना है। देखने में आपको लग रहा है कि ये बिल्कुल same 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 question है, लेकिन देखो आप प्रॉब्लम में आ गए। जब आपको जीरो जीरो आपने मान लिया, जीरो करने के बाद फिर आगे नहीं बढ़ पा रहे हो, आपने दो बैटरी के पोटेंशियल, टर्मिनल पोटेंशियल को डिफाइन कर पाए, लेकिन तीसरी को नहीं कर पाए क्योंकि रेजिस्टेंस बीच में आ गया, आप इसको नहीं कर पाए। आप यहाँ का पोटेंशियल, यहाँ का पोटेंशियल लिख नहीं पाओगे आप। पोटेंशियल डिफरेंस टू वोल्ट है, लेकिन क्या टर्मिनल पोटेंशियल क्या है वो डिफाइन नहीं कर पाओगे आप। देखो प्रॉब्लम आ गई आपको, इस बैटरी का टर्मिनल पोटेंशियल आप नहीं लिख पा रहे हो। तो ये अब इस वाले प्रॉब्लम, इस वाले प्रॉब्लम में क्या फ़र्क था, दोनों में फ़र्क ये है कि इसके पहले, इसके पहले जितने भी क्वेश्चन किए, हर क्वेश्चन में क्या है, आप देखे थे, आप देख रहे थे कि एक ब्रांच जो थी ना, वो ब्रांच में सिर्फ बैटरी थी, फिर वहाँ से आप जीरो लेके आगे बढ़ रहे थे तो आप फटाफट क्या है सॉल्व कर ले रहे थे। लेकिन यहाँ पर ऐसी कोई बात नहीं है कि किसी एक, एक पर्टिकुलर ब्रांच में केवल बैटरी हो और आप आगे बढ़ सको। तो I think इसके पहले वाले प्रॉब्लम को आपने कर लिया था बड़े आसानी के साथ, लेकिन अगर ऐसी प्रॉब्लम आपके साथ आ गई और पोटेंशियल को आप डिफाइन नहीं कर पा रहे हो, टर्मिनल पोटेंशियल नहीं डिफाइन कर पा रहे हो बैटरी का, तो आप करंट भी हर ब्रांच में नहीं निकाल पाओगे।
तो अब ये क्वेश्चन आपका डिफरेंट हो गया पहले वाले, इस वाले क्वेश्चन से डिफरेंट हो गया ये। अब इस वाले क्वेश्चन को करने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमारे सामने प्रॉब्लम है तो हम क्या करेंगे, तो अब इस ऐसी प्रॉब्लम जहाँ पर हम टर्मिनल पोटेंशियल को नहीं डिफाइन कर पाते हैं, वहाँ पर हम क्या करते हैं कि अब हमें लॉ लाना पड़ेगा। इसीलिए जो है कि ऐसी सर्किट को सॉल्व करने के लिए जहाँ पर आप टर्मिनल पोटेंशियल नहीं डिफाइन कर पा रहे हो, पहले की तरह नहीं सॉल्व कर पा रहे हो, तो वहाँ पर हमें हेल्प लेनी पड़ेगी। किरचॉफ्स ने दो लॉ निकाले सर्किट के लिए, एक किरचॉफ्स करंट लॉ है और एक किरचॉफ, किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ है, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम किरचॉफ्स करंट लॉ को देखेंगे और उसी की हेल्प से इस सर्किट को हम सॉल्व करेंगे। तो हम लॉ की हेल्प लेकर के ऐसी सर्किट को सॉल्व कर पाएँगे। I think मेरी बात आप समझ पा रहे हो। तो सबसे पहले हम बताएँगे आपको किरचॉफ्स फर्स्ट लॉ क्या है, ठीक है ना। इसके बाद फिर आगे बढ़ा, आगे बढ़ेंगे और सेकेंड लॉ भी क्या बताएँगे। इसके बाद प्रॉब्लम पे हम वन बाई वन फोकस करेंगे। I think आप समझ गए कि किरचॉफ्स लॉ की नीड क्यों पड़ी। इसके पहले तो हम लोग फटाफट सॉल्व कर ले रहे थे, हालाँकि उसमें भी कॉन्सेप्ट लगा रहे थे, बट यहाँ पर देख रहे हैं कि हमारे बेसिक कॉन्सेप्ट सॉल्व नहीं होने वाला है, तो हम किरचॉफ्स को लेके आएँगे और देखेंगे उसमें हम क्या करते हैं। ठीक है बेटा जी। अब बेटा इसका स्टेटमेंट देखो, किरचॉफ्स फर्स्ट लॉ और किरचॉफ्स करंट लॉ और जंक्शन लॉ, तीनों भी बोल सकता है। फर्स्ट आप बोल सकते हैं, आप फर्स्ट लॉ भी बोलते हैं इसको, करंट लॉ भी बोलते हैं उसको, और जंक्शन लॉ भी बोलते हैं उसको। ठीक है बेटा जी। तो इसको हम कुछ भी बोल सकते हैं, आपसे कुछ भी बोल के ये पूछ सकता है क्वेश्चन। सबसे किया जो किरचॉफ्स करंट लॉ है या जंक्शन लॉ है, ये law of conservation of, this is the law of conservation of charge. ये क्या बोलता है कि किसी भी जंक्शन पर जहाँ पर कई वायर्स आपस में निकले हुए हैं, एक पॉइंट आपने लिया वहाँ जंक्शन बन गया, तो वहाँ पर चार्ज एक्यूमुलेट नहीं होगा। सर्किट में किसी भी पॉइंट पर चार्ज एक्यूमुलेट नहीं हो, इकट्ठा नहीं होता है, चार्ज का कंटिन्यूअस फ्लो होता है। ऐसा नहीं कि चार्ज किसी पॉइंट पे पहुँचा और इकट्ठा वहाँ पर बढ़ते बढ़ते बढ़ गया वहाँ पर चार्ज, ऐसा कुछ भी नहीं होता। सर्किट में लगातार चार्ज क्या होता है, फ्लो करता रहता है, वो कहीं पर इकट्ठा नहीं होता है। तो इसकी मीनिंग समझते हैं। जैसे मान लो कोई सर्किट है, यहाँ पर कोई मान लो जंक्शन आपका है, तो कह रहा है कि total current flowing towards a junction is equal to the total current leaving that point या that junction, ठीक है ना। तो जिस, इस जंक्शन के आप, आप इसको लिख लो यहाँ पर that junction, that junction, ठीक है ना। आप उसको पॉइंट भी लिख सकते हो। मान लो आपने कहा कि मान लो यहाँ पर कोई पॉइंट है, इसमें कई वायर्स लगे हुए हैं, जे, जे मतलब जंक्शन आपका है, यहाँ से I one current आ रही है, इस जंक्शन पे आई और ये तीन पार्ट में डिवाइड हो गई।
ठीक है ना, तीन पार्ट में डिवाइड हो गई, तो इस जंक्शन पे कोई भी चार्ज एक्यूमुलेट नहीं होगा। Sum of all current at the junction is always zero, ठीक है ना। तो आपने कहा कि I one किसके बराबर होगा, I one I two plus I three plus I four के बराबर होगा। यहाँ लिखा हमने I equal to I one equal to I two plus I three plus I four के बराबर होगा। अगर इसको मैंने ट्रांसफर कर दिया तो I two plus I three plus I four minus I one equal to zero हो गया, ठीक है ना। हालांकि इस कॉन्सेप्ट को हम लोग बहुत पहले से यूज करते आ रहे हैं, ठीक है ना। किसी जंक्शन पर करंट अगर डिवाइड हो रही है तो जो करंट इनकमिंग करंट है वो किसके बराबर है, आउटगोइंग करंट के बराबर है। और सबको सम करोगे, अगर आपको आपने एक को पॉजिटिव लिया, इनकमिंग करंट को मान लो आपने नेगेटिव लिया, या इनकमिंग को आपने पॉजिटिव लिया, आउटगोइंग को नेगेटिव लिया, डिपेंडिंग ऑन you, आप कुछ भी कर सकते हो, नो प्रॉब्लम। हम क्या करते हैं, जंक्शन पर जो इनकमिंग करंट होती है उसको नेगेटिव लेते हैं और जंक्शन से जो आउटगोइंग करंट होती है उसको पॉजिटिव लेते हैं, और सब सबको सम करोगे तो sum of all current is always zero with sign. मतलब आपने कहा कि आई जब जो आउटगोइंग करंट है उसको आपने पॉजिटिव ले लिया है, वो करंट आपने कहा पॉजिटिव है, और जो जंक्शन की तरफ आ रही है वो निगेटिव है। अब सबका सम करोगे तो वो क्या हो जाएगा, इक्वल टू जीरो। इसे बोलते हैं किरचॉफ्स करंट लॉ। सिंपल सी बात है, या किरचॉफ्स जंक्शन लॉ बोलते हैं या किरचॉफ फर्स्ट लॉ बोलते हैं, ठीक है बेटा जी। यहाँ हमने क्या लिखा है, समेशन सारे आई, आई का मतलब क्या है, जितने भी I equal to का करंट कहाँ से कहाँ फ्लो कर रही है, वन से लेकर एन तक, जितने नंबर ऑफ करंट जंक्शन पे मिलेंगे आपको सबका सम करेंगे। I one plus I two, I, I का मतलब क्या, आई कहाँ तक जा रहा है, कैपिटल I और small I, small I suffix में क्या बता रहा है कि यहाँ पर वन आएगा, फिर प्लस टू आएगा, फिर प्लस थ्री, मतलब I one plus I two plus I three, जितने भी आई मिलेंगे जंक्शन पर सबका सम करेंगे तो जीरो आएगा विथ साइन, ठीक है बेटा जी। ये आपका है Kirchhoff's current law junction law, ठीक है ना। अब इसकी हेल्प से हम प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। अब इसके एप्लीकेशन को देखते हैं हम लोग, ठीक है ना। ये तो सिंपल सी बात थी, इसमें ज़्यादा कुछ आपको डिटेल में समझना ही नहीं था। स्टेटमेंट तो हमारी नोट्स में दिया गया, वहाँ भी देख लेना, ये भी स्टेटमेंट ही है, और जो प्रॉपर स्टेटमेंट हमारी नोट्स में है उसको लेकर के आप आगे बढ़ोगे, ठीक है ना। डायग्राम तो आपको यही बना करके ऐसे ही आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है बेटा जी। अब इसके एप्लीकेशन को देखते हैं कैसे हम केसीएल या इसको बोलते हैं केसीएल, केसीएल कहीं बार बार बोलेंगे केसीएल मतलब किरचॉफ्स करंट लॉ, ठीक है ना। तो केसीएल की बात करेंगे तो आप समझ जाओगे सर क्या कर रहे हैं, पहले लॉ की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। अब इसके एप्लीकेशन को देखते हैं हम लोग। ओके बेटा, अब बेटा हम उसी क्वेश्चन पे आ गए जहां हम जिसको हमने छोड़ रखा था, जहां जिसको हमने सॉल्व नहीं कर पा रहे थे, तो हमने केसीएल पढ़ा। आपने कहा कि ठीक है सर, प्रॉब्लम अब देखो कैसे हम अप्लाई करेंगे केसीएल, किरचॉफ्स करंट लॉ कैसे अप्लाई करेंगे। आपने कहा ठीक है सर, इसको जीरो मान लिया, तो अगर आपने इसको जीरो मान लिया तो हाँ यहाँ पर कितना होगा आपका, यहाँ पर होगा प्लस टेन, ये तो क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर इसको जीरो माना तो ये भी आपका जीरो होगा, ये भी आपका जीरो होगा, ये आपका जीरो होगा तो ये होगा आपका प्लस फोर।
यहाँ तक भी कोई दिक्कत नहीं थी। अब ये बैटरी प्रॉब्लम कर रही है, है ना बेटा जी। अगर इस पॉइंट का, ये जो जंक्शन दिख रहा है आपको, अगर इस पॉइंट का पोटेंशियल आपको मिल जाए, इस पॉइंट का पोटेंशियल, तो आप करंट को कैलकुलेट कर सकते हो। ये पॉइंट फंसा रहा, ये प्रॉब्लम कर रहा है आपको, इस पॉइंट का पोटेंशियल बहुत ज़रूरी है। अगर इस पॉइंट का पोटेंशियल मिल जाए तो इसमें कितनी करंट निकाल लोगे, क्योंकि यहाँ पर नीचे प्लस टेन है, ऊपर ये पोटेंशियल मिल जाएगा तो ये निकाल लोगे। यहाँ का पोटेंशियल मिल जाएगा तो इसमें करंट निकल जाएगी, क्योंकि यहाँ पर प्लस फोर वोल्ट यहाँ बैठा हुआ है, डिफरेंस निकाल के निकाल लोगे, क्योंकि ये जीरो है, यहाँ पर क्या जीरो है तो यहाँ निकाल लोगे। इस प्रकार से अगर इस पॉइंट का पोटेंशियल आपको मिल जाता है तो you can easily calculate the current in all branches. ठीक है बेटा जी, तो यही आपका जंक्शन है जहां पर हमें पोटेंशियल निकालना है, हमें पता नहीं कितना है, हम एज्यूम कर लेंगे कि यहाँ का पोटेंशियल एक्स है, यही हमें कैलकुलेट करना है। और अगर यही पोटेंशियल मिल गया तो सारी की सारी सर्किट टूट जाएगी, याद रखिए आप लोग। ठीक है बेटा जी, अब जहां का पोटेंशियल आपने माना है कि यहाँ का पोटेंशियल एक्स है, इस पोटेंशियल को मानो हायर पोटेंशियल है, ये, ये बड़ा पोटेंशियल है, तो आप क्या करोगे, आप कहोगे सर अगर बड़ा पोटेंशियल है तो करंट इसमें से निकलेगी, है ना। तो यहां से मान लो करंट जा रही है राइट में, इधर आ रही है, इधर जा रही है और इधर जा रही है, ऐसा आपने एज्यूम कर लिया। आप कहोगे सर एक ही पॉइंट से सिर्फ करंट जो है आउट गोइंग थोड़ी ना हो सकती है, अरे कुछ करंट आएगी तो कुछ करंट जाएगी, और आपने सारी की सारी करंट को जाती हुई दिखा दिया है, तो कैसे पॉसिबल है ये? क्योंकि किसी जंक्शन पर कुछ करंट आएगी तब कुछ जाएगी, तभी तो बराबर होंगे। आपने कह दिया सर ये वाली करंट जा रही है राइट में, ये वाली डाउनवर्ड, ये वाली इस साइड में, ये वाली, तो आ कहां से रही जंक्शन में, इस एक्स इस, इस पॉइंट पर करंट आ कहां से रही है, ये भी आप पूछ सकते हो। हमने इसको जाती हुई, हम हमेशा हर क्वेश्चन में इसको जाते हुए मान लूंगा कि जंक्शन जैसे एज्यूम करूंगा कि एक्स हमारा कोई अननोन कोई पोटेंशियल हमने एज्यूम कर लिया, तो वहां से हमेशा करंट को जाते हुए दिखाऊंगा। जब कैलकुलेशन करूंगा तो इन्हीं में से कोई ना कोई करंट जो है वो निगेटिव आएगी, जो ये बताएगी जो आपने माना हुआ है उसको आप उल्टा करिए। जैसे मैंने मान लिया, मान लो कि करंट ऐसे फ्लो कर रही है, मान लो इस, इसको मान लिया मैंने क्या है, आ, सपोज कर लिया, इसको मान लिया मैंने I one, ठीक है ना, इसको मान लिया हमने आई टू, इसको मान लिया हमने I three, इसको मान लिया हमने आई फोर। जिस जंक्शन को हमने एज्यूम किया है जहां का हमें पोटेंशियल निकालना है, वहां से जितनी भी ब्रांचेस गई हुई हैं सब पे, सब में करंट हमने मान लिया I one, I two, I three, I four, ठीक है ना। अब ये सारी की सारी करंट उस जंक्शन से निकल रही है, तो आप कहोगे सर ऐसा होता है नहीं, कुछ करंट जंक्शन पे आती है और कुछ करंट निकलती है, तभी तो इक्वेशन बैलेंस होता है। आपने सबको निकाल दिया है बेटा, यहां हमने एज्यूम कर लिया कि सारी की सारी करंट जा रही है बाहर की तरफ, लेकिन जब हम कैलकुलेशन करेंगे और I one निकालेंगे, आई टू निकालेंगे, I three निकालेंगे, आई फोर निकालेंगे, तो कुछ प्लस में आएगा और कुछ माइनस में आएगा। जो प्लस में आएगा उसको हम बोलेंगे, मान लीजिए I three और आई फोर प्लस में आ गया, तो हम कहेंगे जो हमने एज्यूम किया था कि आई फोर जा रही है, जंक्शन से दूर जा रही है, I three जा रही है, ये हमने सही माना था। अब मान लो आई टू और I one negative आ गया, तो हम ये कहेंगे कि जो डायरेक्शन हमने एज्यूम किया हुआ है उसको रिवर्स करना पड़ेगा, मतलब I one x की तरफ जा रही है, ऐसा हमें कह देना पड़ेगा। मतलब कैलकुलेशन खुद ब खुद आपको दे देगा कि I one positive है कि नेगेटिव है। I think मेरी बात आप समझ पाए। हम एक कॉन्सेप्ट लेके चलेंगे, हम एज्यूम कर लेंगे जंक्शन का पोटेंशियल एक्स है, जहां का पोटेंशियल हम कैलकुलेट नहीं कर पा रहे हैं वहां का पोटेंशियल हम एज्यूम कर लेंगे और ये मान लेंगे कि सारी की सारी करंट वहां से बाहर की तरफ जा रही है, ऐसा मान लेंगे, ठीक है ना। मानने के बाद क्या करेंगे, sum of all current meeting at the junction, junction पर सारी की सारी करंट जो होती है क्या होती है, जीरो होती है। तो I one plus I two plus I three plus I four equal to zero कर देंगे। जीरो करके हम I one I to की वैल्यू निकाल करके आप जीरो करेंगे तो फिर हम एक्स की वैल्यू निकालेंगे। जैसे हमको एक्स की वैल्यू मिल जाएगी, हम सारे के सारे ब्रांचेज में करंट को डिफाइन कर लेंगे, करंट को हम लोग फाइंड आउट कर लेंगे। ये जो मैंने प्रोसेस बताया है इसको लेके हम लोग आगे बढ़ेंगे। चलो हम लोग चलते हैं। अब जंक्शन पे जो लगाते हैं, यहां पर आपने एक्स एज्यूम कर लिया है, ठीक है बेटा जी। तो अब बताइए बेटा जी, अब बताओ कि अगर अकॉर्डिंग टू केसीएल, केसीएल के हिसाब से क्या होगा। देखो केसीएल के हिसाब से I one plus I two plus I three plus I four, ये चारों के चारों करंट को हमने माना है कि चारों के चारों करंट क्या है, जंक्शन से दूर जा रही है, तो हमने पॉजिटिव ले लिया है, is equal to zero, हमने ऐसा एज्यूम किया हुआ है। कुछ करंट आ रही होंगी, कुछ जा रही होंगी, हमने एज्यूम कर लिया कि सबके सब जा रही हैं, बाद में वो रिजल्ट खुद दिखा देगा आपको। ये हो गया। अब आपको I one लिखना है। I one कैसे लिखोगे बेटा जी? I one लिखने का तरीका क्या है, I one इस रेजिस्टेंस में फ्लो कर रही है, यहाँ का रेजिस्टेंस कितना बताओ, यहाँ का कितना पोटेंशियल है बोलो जी। यहाँ का पोटेंशियल जीरो है क्योंकि वायर आपका है, ये पोटेंशियल आपने एक्स माना है और ये जीरो है, तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, एक्स माइनस जीरो, ये पोटेंशियल डिफरेंस होगा। तो I one current कितना होगी, x minus zero upon two, क्या होगी, x minus zero upon two, ये आपकी I one हो गई। I think मेरी बात आप समझ गए। ऐसे आप आई टू निकालो, आई टू कहाँ है, ये है आई टू, ये कितना रेजिस्टेंस आपका है बोलो, टू ओम रेजिस्टेंस है। ये कितना पोटेंशियल है, एक्स है, है ना बेटा जी। ये कितना पोटेंशियल है, फोर वोल्ट है। ये देखो इस रेजिस्टेंस का एक टर्मिनल एक्स पर है, दूसरा टर्मिनल प्लस फोर पर है, तो इसमें कितनी करंट फ्लो कर जाएगी, x minus four upon two, x minus four upon two, potential difference upon resistance. ठीक है बेटा जी, क्या आ जाएगा, एक्स माइनस फोर, X minus four upon two. अब तो I three कितना होगा, I three का, I three में जो रेजिस्टेंस आपका यहाँ पर है, ये इस रेजिस्टेंस टू ओम में I three flow कर रही है, तो कैसे निकालोगे I three? इस टू ओम का एक टर्मिनल एक्स पर है, दूसरा टर्मिनल प्लस टेन वोल्ट पर है, तो इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा एक्स माइनस टेन होगा। हम बार बार एक्स माइनस क्यों लिखे, क्योंकि एक्स को हमने हायर पोटेंशियल माना है। एक्स माइनस टेन होगा, अपॉन टू लिख लेंगे, x minus ten upon two, ठीक है ना। अब हमको इस रेजिस्टेंस, हमें आई फोर चाहिए, ये आई फोर जा रही है इस तरीके से ऐसे, आई फोर का कैलकुलेशन हम रेजिस्टेंस के अक्रॉस ही कर पाएंगे ना। अरे करंट का कैलकुलेशन रेजिस्टेंस के अक्रॉस ही कर पाते हैं हम लोग। ये आपका है टू ओम, ये इसका जीरो है, तो ये कितना होगा? अगर ये टर्मिनल आपको मिल जाए तो आप निकाल लोगे आई फोर की वैल्यू। अब बेटा बताओ, ये बैटरी यहाँ लगी हुई है, अगर ये बैटरी यहाँ लगी हुई है, इसका बैटरी का positive potential, positive terminal X पर है और बैटरी का पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, टू है, तो ये कितना होगा, एक्स माइनस टू होगा। अरे भाई ये वाला पॉइंट कितना होगा, क्योंकि बैटरी है ना, बैटरी, बैटरी का हायर पोटेंशियल कितने पे है, एक्स पर है, और निगेटिव किस पे होगा, एक्स माइनस टू पे होगा, तभी ना दोनों का डिफरेंस टू, अ, वोल्ट के बराबर आएगा। ठीक है बेटा जी, तो आपने कहा कि बैटरी का पोटेंशियल यहाँ पर हमने डिफाइन कर लिया। अब देखो इसमें निकाल लोगे कितना आएगा, इसमें करंट कितनी फ्लो करेगी, इसमें तो करंट I four flow कर रही है ना, कि ये करंट आएगी इस जाएगी इस तरीके से, इसमें आई फोर करंट फ्लो कर रही है, तो टू ओम का एक पोटेंशियल एक्स माइनस टू पर है, एक टर्मिनल एक्स माइनस टू पर है, दूसरा जीरो पर है, तो क्या लिखोगे करंट I four, बोलो बेटा, plus x minus two minus zero, potential difference upon what, two is equal to zero. I think मेरी बात आप समझ गए। अब यहाँ पर सॉल्व कर देते हैं, टू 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 एलसीएम लेके यहाँ छोड़ देंगे, एक दो तीन चार, कितने एक्स हो गए, फोर एक्स हो गए, तो यहाँ हो गया तुम्हारा फोर एक्स हो गया। अब कितना बेटा जी है, माइनस फोर है, माइनस टेन है, तो ये हो जाएगा sixteen, minus sixteen equal to zero, तो x equal to what, x equal to आ जाएगा sixteen upon four equal to four volt. टूट गया क्वेश्चन। जैसे ही आपका ये क्या आ गया, फोर वोल्ट आ गया। देखो फोर वोल्ट आते ही करंट आपको मिल गई, कैसे आप निकाल सकते हो। ये तुम्हारा कितना है, फोर एक्स, ये कितना है, फोर वोल्ट है। अब देखो फोर वोल्ट आ गया। अब करंट कैसे निकालेंगे, पहले निकालते हैं I one. क्या निकालते हैं बेटा जी, I one. I one का ये कितना पोटेंशियल, और I one कैसे निकालोगे, रेजिस्टेंस टू ओम के अक्रॉस कितना रेजिस्टेंस है, सॉरी इस ब्रांच के अक्रॉस कितना रेजिस्टेंस है, टू ओम, जिसमें I one करंट फ्लो कर रही है, हमें I one निकालना है। तो पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, four minus zero upon two, four minus zero upon two, ये आ गया टू एम्पियर करंट। और ये करंट क्या है, जंक्शन से दूर जा रही है क्योंकि करंट आपकी पॉजिटिव आई है। कैसी आई है, पॉजिटिव आई है, जो हमने एज्यूम किया है वो राइट है। अब आते हैं किस पे, आई टू पे आते हैं।
आई टू कहाँ पर है? ये ये आई टू है। ये कितना है? फोर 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 है। तो four minus four four minus four, zero volt हो गया। आई टू करंट आपकी ज़ीरो हो जाएगी। मतलब आई टू करंट क्या होगी तुम्हारी? ज़ीरो हो गई। ये बात समझो इस बात को। एक्स की वैल्यू निकालने के बाद क्या है? अब ये फोर वोल्ट है, ये भी क्या है? फोर वोल्ट है। इस टू ओम के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस सेम होने की वजह से, पोटेंशियल सेम होने की वजह से कोई पोटेंशियल डिफरेंस नहीं है, करंट कोई फ्लो नहीं करेगी। आई टू आपका ज़ीरो हो जाएगा। ठीक है बेटा जी, अब आते हैं हम लोग I three पर। तो I three क्या है? What is the I three? I three आपका देखो यहाँ पर प्लस टेन है, यहाँ पर प्लस फोर है। हमने I three को क्या क्या माना है? ऊपर से नीचे की तरफ आ रही है। इसका मतलब क्या हुआ कि four minus ten upon two current आएगी निगेटिव में। कैसे मानोगे आप लोग? फोर है ना, यही ना आपका x minus ten upon two करोगे बेटा ना, तो इसका मतलब हमने कहा ना कि करंट ऑटोमेटिक नेगेटिव आ जाएगी। देखो हायर पोटेंशियल कौन है? प्लस टेन है। लोअर पोटेंशियल कौन है? फोर है। तो करंट को कहाँ जानी चाहिए? ऊपर। लेकिन हमने क्या एज्यूम कर लिया था? हमने क्या एज्यूम कर लिया था? नीचे। और इसको हमने हायर मान लिया था। तो अगर आपने हायर मान लिया तो मान लो फोर माइनस टेन कितना आएगा? Four minus ten upon what? Two. ये आ जाएगा आपका सिक्स अपॉन टू और ये आ जाएगा माइनस थ्री एम्पियर। इसका मतलब I three को जो आपने डाउनवर्ड माना है वो डाउनवर्ड नहीं होगी, वो अपवर्ड होगी। निगेटिव साइन इंडिकेट ये कर रहा है कि I three का जो डायरेक्शन आपने लिया हुआ है उसकी अपोजिट I three होगी, डायरेक्शन उसकी अपोजिट होगी। यहाँ देखो रिजल्ट ने दे दिया। अब देखते हैं आई फोर क्या होगा बेटा जी। What is the I four? I four के लिए आप यहाँ आओगे, आई फोर के लिए यहाँ पर एक्स माइनस टू है ना, x minus two upon zero upon two आएगा I four. X minus two, तो एक्स की वैल्यू क्या है? फोर है बेटा ना, एक्स की वैल्यू फोर निकाला तो फोर माइनस टू कितना हो जाएगा यहाँ पर? टू हो जाएगा। तो two minus zero upon two, तो क्या आ जाएगा? Two minus zero upon two equal to one ampere आएगा और ये पॉजिटिव में ही रहेगा। तो आपने कहा कि सर वास्तव में ये जंक्शन था, इस जंक्शन से करंट इधर जा रही थी, कितनी करंट जा रही थी बेटा जी? देखो ये जो करंट इधर जाएगी कितना जाएगी? वन एम्पियर, क्योंकि ये पूरी की पूरी ब्रांच में वन एम्पियर ही रहेगी ना, इधर जा रही है वन एम्पियर। ठीक है बेटा जी, डाउन साइड आ रही है क्या? नहीं, ये ऊपर जा रही है थ्री एम्पियर, यह इधर से जा रही है थ्री एम्पियर, और इधर कितना निकल रही है बेटा जी? इधर निकल रही है आपकी कितनी? टू एम्पियर करंट। ठीक है ना, और इस ब्रांच में कोई करंट ही नहीं है। देखो जंक्शन लॉ फॉलो हो रहा है, थ्री एम्पियर जा रही है और थ्री एम्पियर गई, वन एम्पियर राइट साइड चली गई, टू एम्पियर लेफ्ट साइड चली गई। Sum of all current at junction will be zero, यहाँ जीरो हो रहा है। तो सारी करंट को आपने कैलकुलेट कर लिया।
सिंपल तरीका था, सिंपल मेथड था, अटेंशन के साथ पढ़ना आपको है, आराम आराम से मैंने बताया। ये क्वेश्चन वैसा नहीं था जो मैंने पहले कराया था, बस यहाँ पर जंक्शन लॉ लगा लिया आपने, हायर पोटेंशियल लेके आप आगे बढ़े। सबको मान लो करंट जंक्शन से दूर जा रही है, बाद में कैलकुलेशन करोगे तो नेगेटिव पॉजिटिव वो खुद आपको किरचॉफ दे देगा। ठीक है बेटा जी, I think ये बात आपको समझ में आई होगी। देखो बेटा, इसको करना आपको सॉल्व करना है, ठीक है ना। यहाँ भी आप क्या है, आप ट्राई करोगे कि कहीं ऐसा तो नहीं जो पहले हमने क्वेश्चन किया था वैसे सॉल्व हो जाएगा, लेकिन ऐसा होगा नहीं। देखते हम लोग हैं, जैसे मान लीजिए आपने क्या कहा, कहा सर हमने इसको मान लिया जीरो मान लिया, ये आपका जीरो वोल्ट हो गया। इधर अगर ये जीरो हो गया तो ये कितना होगा, यहाँ पर, यहाँ पर प्लस टू वोल्ट होगा। यहाँ पर कितना होगा बेटा जी, यहाँ पर आपका होगा प्लस टेन वोल्ट होगा, ठीक है ना। इसके बाद अब इस बैटरी देखो फंस गई बैटरी, आप यहाँ का पोटेंशियल देखो, इसके ऊपर रेजिस्टेंस है, यहाँ भी रेजिस्टेंस है, अब इसका वोल्टेज आप निकाल नहीं पाओगे। तो बस आप जंक्शन पर एक्स मान लो, एक्स एज्यूम करके आप बस एक्स की वैल्यू निकालो, सारा का सारी की सारी करंट निकल जाएगी। आपका एम है एक्स फाइंड आउट करना। जैसे मान लो कि आपने कहा कि इस पॉइंट का जो हमारे पास पोटेंशियल अगर मिल जाता तो हम इस बैटरी का पोटेंशियल डिफरेंस लिख लेते, है ना। तो ये जंक्शन यहाँ पर है, इस पॉइंट का पोटेंशियल हम लोग निकाल लेंगे, इस पॉइंट का पोटेंशियल हम लोग क्या मान लेंगे कि एक्स है ये। बस अगर आपने एक्स मान लिया, जंक्शन से जो भी ब्रांचेस गई हैं सब में I one, I two, I three current ले लो अपने मन से। तो आपने कहा सर इसमें कितनी करंट है, मान लो इसमें करंट I one है, ठीक है ना, इसमें करंट कितनी गई, आई टू गई, इसमें कितनी करंट गई, I three गई, ठीक है ना। आपने इसी एक्स वाले पॉइंट से तीनों करंट, करंट को आपने निकाल दिया। अब क्या करोगे, अकॉर्डिंग टू केसीएल क्या लिखोगे, अकॉर्डिंग टू केसीएल क्या होगा बेटा जी, I one plus I two plus I three is equal to zero. जैसे आपका एक्स मिला, सारा का सारी की सारी करंट मिल जाएगी, आपको पता है एक्स की प्रॉब्लम है, बस एक्स मिल जाए तो आप फाइंड आउट कर लोगे पोटेंशियल। यहाँ का पोटेंशियल मिल गया अगर, तो इसमें कितनी करंट निकाल लोगे, इसमें कितनी करंट निकाल लोगे, इसमें कितनी करंट है, सब निकाल लोगे आप। देखो कैसे निकालते हो आप लोग। तो हमारा एम है एक्स निकालना, तो I one क्या होगा, I one क्या होगा, I one क्या होगा, ये I one इस ब्रांच में जा रही है, तो इसमें करंट I one जा रही है, तो इसका एक टर्मिनल एक्स से कनेक्ट है और दूसरा प्लस टू से कनेक्ट है, तो कितना होगा पोटेंशियल डिफरेंस इसके across, x minus two upon four, उसको I one बोलेंगे। तो x minus two upon four plus I two क्या होगा, आई टू इस वाली ब्रांच में जा रही है। अब ये जो रेजिस्टेंस है इसका एक टर्मिनल एक्स से कनेक्ट है, दूसरा प्लस टेन से कनेक्ट है, तो x minus ten upon two करोगे तो x minus ten upon two कर दिया आपने, ठीक है ना, तो वो आपकी आ गई करंट इन दिस ब्रांच, इस पूरी ब्रांच में जो करंट आनी है वो आ गई। अब इस ब्रांच में कितनी करंट फ्लो कर रही है, इस ब्रांच में, इस ब्रांच में करंट तो रेजिस्टेंस के अक्रॉस ही निकल पाएगी, तो रेजिस्टेंस का एक टर्मिनल जीरो से कनेक्ट है, दूसरा किससे कनेक्ट है पता नहीं, लेकिन अगर ये एक्स है, ये अगर ये वाला एक्स है ना, पूरा का पूरा ये एक्स है ना, यहाँ से लेके यहाँ तक, अगर ये एक्स है तो ये कितना होगा, एक्स माइनस फोर होगा, तभी तो पोटेंशियल डिफरेंस फोर आएगा। अगर इसको आपने एक्स माना है ना बेटा, ये पूरा का पूरा एक्स, यहाँ भी एक्स होगा, यहाँ ये वायर है ना आपका, ये ये पूरा का पूरा एक्स है, तो इसके अक्रॉस अगर पोटेंशियल डिफरेंस फोर है तो अगर इसको आपने एक्स लिया टर्मिनल को तो ये आपका एक्स माइनस फोर होगा। तो अगर ये एक्स माइनस फोर है और ये जीरो है और करंट इसमें कितनी फ्लो कर रही है बेटा जी, इसमें करंट फ्लो कर रही है I three, वही तो करंट आएगी ना ऐसे ब्रांच में, तो I three current flow रही थी, x minus four minus zero upon two equal to I is equal to I three, तो plus x minus four minus zero upon two is equal to zero. ठीक है बेटा जी, फटाफट हम लोग क्या है एलसीएम ले लिया हमने फोर, तो क्या आ गया एक्स माइनस टू आ गया, यहाँ कितना आ गया बेटा जी, यहाँ एक्स माइनस टू आ गया, यहाँ पर आ गया plus two x minus twenty आ गया, है ना, एलसीएम लिया ना, टू टू जा फोर के टू से मल्टीप्लाई किया, और प्लस यहाँ क्या आ गया टू एक्स माइनस एट आ गया इज इक्वल टू जीरो, ये फोर चला जाएगा उधर जीरो हो जाएगा आपका, ये कितने एक्स हो गए two x two x four x five x, ये हो जाएगा तुम्हारा फाइव एक्स हो जाएगा बेटा जी, और ट्वेंटी और minus eight minus two minus eight minus two हो जाएगा टेन, ट्वेंटी हो जाएगा thirty, minus thirty is is equal to zero, तो ये एक्स इक्वल टू क्या आ गया सिक्स वोल्ट। बस टूट गई सर्किट। जैसे यहाँ पर सिक्स वोल्ट आया, यहाँ पर आपका सिक्स वोल्ट जैसे ही आया, बस करंट निकल जाएगी। I one क्या होगी बेटा जी, I one कितनी होगी, I one निकालो six minus two upon four, ये आ गया ना six, six minus two upon four, तो six minus two upon four, ये आ गई वन एम्पियर करंट इसमें फ्लो कर गई है ना, इसमें कितनी करंट कर गई, वन एम्पियर करंट फ्लो कर गई। ठीक है, अब इसमें आते हैं, ये सिक्स है और ये टेन है। अब सिक्स माइनस टेन करोगे, क्योंकि इसको आपने हायर पहले एज्यूम ही कर लिया है, इसीलिए हम एक्स में से ही माइनस करेंगे। तो आई टू क्या होगा, आई टू होगा सिक्स माइनस टेन अपॉन कितना रेजिस्टेंस है टू, ये कितना आ जाएगा टेन माइनस सिक्स आ जाएगा फोर, Minus four upon two equal to minus two ampere current आ गई। इसका ये मतलब हुआ कि जो माइनस टू एम्पियर करंट आ गया, इसका ये मतलब हुआ जंक्शन पर जो करंट हमने आई टू मानी है डाउनवर्ड डायरेक्शन में, वो डाउनवर्ड नहीं है, वो जंक्शन की तरफ जा रही है। ये I one minus indicate करता है। अब बेटा बोलो जी I three क्या होगा? I three इसमें फ्लो कर रही है नहीं, यही I three इसमें फ्लो कर रही है। तो I three क्या होगा? I three निकालने के लिए कितना होगा यहाँ पर, एक्स इक्वल टू कितना आया है, एक्स इक्वल टू कितना आया है, सिक्स आया है ना, तो यहाँ सिक्स माइनस फोर कर लेंगे तो यहाँ हो जाएगा टू, तो two minus zero upon two हो जाएगा, तो two minus zero upon two हो जाएगा, वन एम्पियर करंट आ जाएगी। तो जंक्शन को देखो आप, ये आपका जंक्शन है, है ना, इधर जो करंट जा रही है वो है वन एम्पियर, इधर जो करंट जा रही है, है ना, वो कितना है आई टू, सॉरी एक मिनट सही करते हैं इसको, फिर से बनाते हैं। देखो I one किधर है, इधर जा रही है, तो जो इधर जा रही है करंट है ना, वो वन एम्पियर है, ठीक है बेटा जी। और जो इधर करंट आ रही है वो भी वन एम्पियर है, और ये जो करंट आ रही है डाउन की अप, अप जाएगी, ये आपका है I three, कितना है टू एम्पियर। और ये टू एम्पियर जब जंक्शन पे आएगी तो वन एम्पियर और वन एम्पियर में डिवाइड हो जाएगी। I think आप लोग इस कॉन्सेप्ट को समझ पाए मैं क्या बोल रहा हूँ, बड़ा इंपॉर्टेंट है। इस प्रकार से बहुत सारे क्वेश्चन केसीएल से हम लोग तोड़ लेंगे। I think ये बात आपको समझ में आई कि जंक्शन के पोटेंशियल, जो अननोन पोटेंशियल है, उसे हम कैसे फाइंड आउट करके हम जो है कि केसीएल की हेल्प से हम मैक्सिमम न्यूमेरिकल को सॉल्व कर सकते हैं। I think मेरी बात आपको समझ में आई, ठीक है बेटा।